राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 4 फरवरी का विचार। एकात्मता की भावना का विकास। हिंदू पर आघात करने का किसी को साहस भी न हो, इतनी शक्ति हम में होनी चाहिए। इस शक्ति का हमें निर्माण करना है। एकात्मता की भावना हृदय में निर्माण करने से यह शक्ति बढ़ेगी। अपने समाज में पूर्व काल से चार वर्णों की व्यवस्था रही है, परंतु बाद में चार वर्णों से काट छाट कर सभी वर्णों के कुछ कुछ लोगों को समाज में से बहिष्कृत करके अपने समाज की बहुत बड़ी संख्या को धार्मिक, सांस्कृतिक तथा ऐहिक जीवन के सर्वसामान्य सुख से भी वंचित रखने का अति विचित्र कार्य हुआ है। अपने यहाँ कहते हैं कि एक मनुष्य के दोष के लिए उसे दंड देना तो ठीक है, परंतु वंश परंपरा से वह दंड उसका संपूर्ण परिवार सैकड़ों वर्षों से भोगता रहे, यह क्या उचित बात है? एक बार धर्म बहिष्कृत, संस्कार बहिष्कृत हो जाने पर उसकी संतान को उसी प्रकार का बहिष्कृत जीवन चलाना पड़ता है। उसके बच्चों को क्यों संस्कार शून्य रहने दे? एक बार उसको सजा मिल गई तब उसके बच्चों को सजा देना ठीक नहीं है। इसलिए उसके पास जाकर उसे सुयोग्य संस्कार देने का प्रयत्न करें। मान लो कि किसी घर का एक व्यक्ति किसी दुर्धर रोग से पीड़ित हो जाए तो क्या घर के लोग उसका त्याग करते हैं? हमारे एक स्वयंसेवक मित्र को दुर्भाग्य से कुष्ठ रोग हो गया था। उससे मेरा अच्छा संबंध था। दवा पानी करने के पश्चात साधारण रूप से वे ठीक हो गए, लेकिन हाथ पैर टेढ़े रह गए, उंगलियां भी टेढ़ी रह गई। उसकी एक लड़की थी, रोग होने के पहले पैदा हुई थी, परंतु वह कुष्ठ रोगी रोगी की कन्या थी, इसलिए उसके साथ विवाह करने के लिए कोई तैयार नहीं था। मेरी पहचान के कारण वह मेरे घर में आती जाती रहती थी। मेरी माँ भी उससे प्रेम करती थी, परंतु लोग डरते थे। एक तरुण जिसके सामने इस लड़की से विवाह करने का प्रस्ताव रखा गया था, मेरे परिचय का होने के कारण मेरे पास आया।
उसने कहा, ऐसा प्रस्ताव आया है कि मैं उस लड़की से विवाह करूं, पर उसके पिता को कुष्ठ रोग हुआ था। मैं उस लड़की के साथ विवाह करूं या न करूं? मैंने कहा, बेशक कर। उसने कहा, वह रोग मेरे घर में तो नहीं आएगा? मैंने कहा, मैं तुझे आशीर्वाद देता हूँ कि तुझे कुछ नहीं होगा। वस्तुतः मेरे आशीर्वाद में तो दम नहीं है, परंतु उससे उसके हृदय में दम उत्पन्न हुआ। मेरे लिए उतना ही पर्याप्त था। तब उसने अपने माता पिता से कहा और विवाह हो गया। अब वे बड़े आनंद से रहते हैं। किसी रोग का कहीं पर भी प्रादुर्भाव नहीं है। सब प्रकार से वे उन्नति पर है। अस्पृश्यता का रोग किसी को शारीरिक होता है, किसी को मानसिक और किसी को आचरण का होता है। उसको समाज से बाहर रखते हैं ताकि समाज के अन्य लोग उससे भ्रष्ट न हो। परंतु उसकी संतान को क्यों बहिष्कृत करें? उन संतानों को सब प्रकार से अच्छे संस्कार देने का प्रयत्न करना चाहिए। कालचक्र की मजबूरी में रिश्ते नाते बिखर गए। कालचक्र के मजबूरी में रिश्ते नाते बिखर गए। एक बड़ा परिवार हमारा, पुरखे सबके हिंदू है। एक बड़ा परिवार हमारा, पुरखे सबके हिंदू है। भारत माता की जय। वंदे मातरम।